कीवी की चटनी। खास बात यह है कि इसे बनाने के लिए धनिया पुदीना किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। खट्टी चटपटी चटनी बनकर तैयार होगी, जिसे आप चाट, पराठे, स्नैक किसी के साथ भी सर्व कर लें। बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे बनाने के लिए मैंने दो कीवी ले लिए हैं। ये कीवी टाइट और कच्चे वाले लेने हैं। चटनी में खट्टा टेस्ट इन्हीं से आएगा। कीवी को धोकर इसके ऊपर और नीचे की टिप को काट लेना है और इसे छील लेना है। इसके छोटे छोटे टुकड़े काटकर हम मिक्सर जार में डाल देंगे। मैंने यहाँ पर दो कीवी का यूज़ किया है। आप ज़्यादा चटनी बना रहे हैं तो ज़्यादा कीवी का यूज़ कर लें, लेकिन कीवी कच्चे ही लेने हैं। तीखा करने के लिए चार हरी मिर्च का यूज़ किया है। ये मिर्चें ज़्यादा तीखी नहीं हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन चार टुकड़े प्याज के ले लिए हैं। प्याज हम कम ही डालेंगे, नहीं तो कीवी का परफेक्ट टेस्ट नहीं आएगा। मेरे पास बहुत थोड़ा सा पुदीना रखा है, उसे भी डाल दिया है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। चौथाई छोटी चम्मच नमक का या स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। चौथाई छोटी चम्मच कच्चा वाला जीरा। दो तीन चम्मच पानी के या फिर कुछ Ice cubes इसमें डाल देंगे। इससे चटनी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। कितना अच्छा कलर आ गया है और चटनी को बनाने में ना ज़्यादा मेहनत लगी है और ना ही ज़्यादा टाइम। इसे किसी भी कांच के बर्तन में निकालकर इसे फ्रिज में रख लेंगे। इसे फ्रिज में रखकर चार से पाँच दिन तक यूज़ कर लें। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और नई रेसिपीज़ के साथ।